जयराम जी की दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो, प्रभु से यही कामना है। सभी बड़ों के चरणों में प्रणाम और छोटों को ढेर सारा प्यार। जैसे कि आप देख रहे हो, आज हम बात कर रहे हैं पन्ना रत्न के बारे में। पन्ना रत्न बुध ग्रह का रत्न होता है। मिथुन और कन्या रा, जो राशि है उसके स्वामी होते हैं बुध ग्रह। तो ऐसे जातक जिनका बुध खराब चल रहा हो या बुध से संबंधित प्रॉब्लम चल रही हो, उन्हें पन्ना रत्न धारण करना चाहिए। पन्ना के बारे में जानकारी देने से पहले मेरा सभी जातकों से अनुरोध है कि जो जातक पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं, कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। आज मैं आपको पन्ना के बारे में विस्तृत रूप से जानकारी दूँगा कि किस तरह के जातकों को पन्ना धारण करना चाहिए। जैसा कि मैंने बताया कि बुध से संबंधित अगर आपकी प्रॉब्लम चल रही है तो आप लोगों को पन्ना धारण करना चाहिए। इसके अलावा आप अगर शिक्षा, विद्या या गणित से संबंधित काम करते हैं या सांख्यिकी से संबंधित काम करते हैं तो ऐसे जातकों के लिए भी पन्ना धारण करना बहुत ही शुभ माना जाता है, बहुत ही अच्छा परिणाम देता है। अगर आप अपनी बुद्धि बढ़ाना चाहते हैं, बुद्धि में विकास करना चाहते हैं, तो ऐसे लोग भी पन्ना धारण करते हैं। अगर आपको वाणी दोष है या बोलने में प्रॉब्लम होती है, अटकते हैं किसी प्रकार से, कोई भी वाणी दोष हो आपको, तो ऐसे जातक को भी <clears throat> हम पन्ना धारण करा सकते हैं। लेखन से संबंधित कार्य करने वाले व्यक्तियों को भी पन्ना बहुत ही अच्छा फल देता है। ज्योतिष से संबंधित जो लोग ज्योतिष करते हैं उन्हें भी कई बार पन्ना धारण किया हुआ बहुत ही शुभ फल देता है। वाणिज्य व्यापार करने वाले या त्वचा से संबंधित अगर किसी व्यक्ति को कोई रोग है तो उसे भी पन्ना बहुत ही अच्छा फल देता है और त्वचा से संबंधित कई बार रोग बहुत ही बढ़िया तरीके से पन्ना से ठीक हो जाते हैं। नाक, कान, गले से संबंधित रोग भी पन्ना धारण करने से हमारे ठीक होते हैं। जो लोग नृत्य से संबंधित या कला से संबंधित होते हैं उन्हें भी पन्ना काफ़ी हद तक बहुत ही अच्छे फल देता है। दूर संचार से संबंधित, रेलवे, परिवहन आदि से संबंधित लोगों को भी पन्ना बहुत अच्छा सूट करता है। या पत्रकारिता के स-, या लेखन से संबंधित आप कार्य करते हो, जैसे पत्रकारिता आदि, तो ऐसे व्यक्ति को भी पन्ना धारण करना बहुत ही अच्छा फल देता है। कंप्यूटर, इंटरनेट में जो बच्चे कैरियर बना रहे हैं उनके लिए भी पन्ना बहुत ही अच्छा फल देने वाला होता है। मतलब कि जैसे कि शिक्षा संस्थान होते हैं, स्कूल होते हैं, पुस्तकालय वगैरह होते हैं, लेखन से संबंधित जिनका काम है, जिनकी बुद्धि बहुत विकसित होनी चाहिए, ऐसे व्यक्ति को पन्ना धारण करना चाहिए। पुस्तक विक्रेता भी पन्ना धारण कर सकते हैं।
चर्म से रोग, चर्म रोगों से संबंधित जैसे मैंने बताया आपको, उसमें पन्ना बहुत ही अच्छा और लाभदायक सिद्ध हुआ है, बहुत ही अच्छा फल देता है। एक बात और ध्यान रहे कि जिन लोगों को नसों से संबंधित समस्याएँ हैं, नसों से संबंधित बहुत सी समस्याओं का निदान कर देता है पन्ना। अगर पन्ना अच्छा हो, नेचुरल हो, बहुत ही अच्छा फलदायक होता है, तो वो नसों से संबंधित सभी रोगों को दूर कर देता है। आप तर्क वितर्क से संबंधित कोई कार्य करते हैं, आप मौसम विभाग में अगर कार्य करते हैं, तो ऐसे व्यक्तियों को भी पन्ना धारण करना चाहिए। अगर मामा के साथ आपके संबंध अच्छे नहीं है, इसका सीधा मतलब होता है कि आपका बुध ठीक नहीं है, अर्थात आप पन्ना धारण करें तो आपको बहुत लाभ होगा और मामा की सेवा भी करें। तो इस तरह के लोगों को हमेशा पन्ना धारण करना चाहिए। आपने देखा होगा मौसम विभाग में जो कार्य करते हैं या मनोरंजन से संबंधित जो, जैसे कि आप देख रहे हो टेलीविज़न या टीवी वगैरह में जो हम मनोरंजन के कार्य करने वाले लोग हैं, उनको भी पन्ना बहुत ही लाभदायक होता है। मौसम विभाग के तो लोगों को बहुत ही फलदायक होता है ये पन्ना, क्योंकि बुध ही है ऐसा ग्रह है जो मौसम के बारे में पूरी विस्तृत जानकारी हमें प्रदान करता है। <clears throat> एक विशेष बात जो मैं पहले भी कई बार बता चुका हूँ कि मैं पन्ना या कोई भी रत्न किसी के ऑर्डर पे नहीं भेजता। अगर किसी को भी मेरे से कोई रत्न चाहिए तो वह पहले मुझसे संपर्क करे। मेरा संपर्क सूत्र मैं कोशिश करूँगा कि वीडियो में आपको दिया हो। एक बात ध्यान रखें कि पन्ना या कोई भी रत्न ज्योतिषीय सलाह पर ही पहले पहने, अपनी कुंडली पूरी तरह से दिखाएँ, जाँच करवाएँ और उसके बाद देखें अगर वो आपकी कुंडली के अकॉर्डिंग है तो उस रत्न को धारण करें। अगर आपका ज्योतिषाचार्य बताते हैं कि उस रत्न को धारण करें तभी आप उस रत्न को धारण करें, अन्यथा ऐसे ही कोई रत्न ना पहन लें। इसलिए अगर मुझसे कोई संपर्क करना चाहता है वो कर सकता है, लेकिन ये कोई व्यापार पर्पज से नहीं है कि मैं बेचना चाहता हूँ या मेरे कोई सेल करनी इनकी, ऐसा कुछ नहीं है। आप ध्यान रखें, अगर आपकी कुंडली के अकॉर्डिंग पन्ना होगा तभी आपको पन्ना हमारे यहाँ से, हमारे संस्थान से दिया जाएगा। अगर आप फ़ोन करेंगे तो हमारी टीम आपसे संपर्क जरूर करेगी और आपको बताने की कोशिश करेगी आपको कौन सा रत्न धारण करना चाहिए या कौन सा नहीं। इसी के साथ आपसे विदा लेता हूँ। जय राम जी की, जय श्री राम। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो, प्रभु से यही कामना है। ये बिल्कुल नेचुरल पन्ना है, जैसा कि आपको दिख रहा है, बहुत ही नेचुरल पन्ना, बिल्कुल नेचुरल जो पन्ना होता है वो ये पन्ना है। इसलिए जो व्यक्ति पन्ना धारण करना चाहते हैं और उनकी कुंडली के लिए अगर पन्ना अच्छा है तो वो पन्ना धारण कर सकते हैं। जय श्री राम।